आज है 25 अप्रैल 2024 दिन गुरुवार।
चलिए
चलिए जानते हैं आज शाम की 50 फटाफट बड़ी खबरों को सिर्फ़ 10 मिनट में। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और आप किस देश, राज्य और ज़िले की जानकारी चाहते हैं कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ।
आबकारी नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल को एक बार फिर से बड़ा झटका लगा है। ताज़ा मामले में दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने आबकारी मामले से संबंधित ईडी केस में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की न्यायिक हिरासत सात मई तक बढ़ा दी है। सीएम केजरीवाल के साथ ही राउज एवेन्यू कोर्ट ने आबकारी नीति घोटाले से जुड़े सीबीआई केस में बीआरएस नेता के कविता की न्यायिक हिरासत भी सात मई तक बढ़ा दी है। इसके अलावा आरोपी चनप्रीत सिंह की भी न्यायिक हिरासत सात मई तक बढ़ा दी गई है। तीनों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पेश किया गया था। इजरायली सैन्य खुफिया निदेशालय के प्रमुख अहरोन हलीवा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने स्वीकार किया है कि उनकी गलती की वजह से हमास के हमले के बारे में पता नहीं चल पाया और इतना बड़ा नुकसान हो गया। पिछले साल सात अक्टूबर को फिलिस्तीनी आतंकवादी संगठन हमास के हमले को रोकने में विफल रहने के कारण सोमवार को उन्होंने पद से इस्तीफा दे दिया। इजरायली रक्षा बलों ने यह जानकारी दी है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने जातिगत जनगणना कराने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि जाति जनगणना कांग्रेस के लिए सियासत नहीं है या उनके जीवन का मिशन है और वे इसे नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने चेतावनी वाले अंदाज में कहा कि कोई भी ताकत जातिगत जनगणना कराने से उन्हें रोक नहीं सकती। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार आते ही ऐसा किया जाएगा, ये उनकी गारंटी है। उत्तर प्रदेश की हाथरस लोकसभा सीट से बीजेपी सांसद राजवीर दिलेर की हार्ट अटैक से मौत हो गई है। बीजेपी सांसद की अलीगढ़ के एक अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हुई है। बीजेपी ने इस बार 2024 के चुनाव में सांसद राजवीर दिलेर का टिकट काटकर हाथरस सीट से अनूप वाल्मीकि को प्रत्याशी बनाया है। कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी वाड्रा ने बुधवार को आरोप लगाया कि भारतीय जनता पार्टी उनके भाई राहुल गांधी को बदनाम करने के लिए अभियान चलाने में धन और मीडिया का इस्तेमाल करती है। उन्होंने आरोप लगाया कि भाजपा ने राहुल को बदनाम करने और देश को उनके बारे में हर तरह की झूठी चीज़ें दिखाने के लिए अपने पूरे धन बल और मीडिया तथा अपनी पूरी ताकत के साथ अभियान चलाया है। प्रियंका ने कहा कि राहुल गांधी के घुटने में दर्द होने या परेशानी के बावजूद भी भारत जोड़ो यात्रा में कन्याकुमारी से कश्मीर तक की यात्रा की है, जिसका एकमात्र मकसद देश की जनता को यह याद दिलाना था कि हम एक हैं। ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रायसी ने अपनी तीन दिवसीय पाकिस्तान यात्रा के दौरान इजराइल को खुली धमकी दी है। उन्होंने कहा है कि ईरानी क्षेत्र पर हमला करने से खतरनाक बदलाव आएगा और यह निश्चित नहीं हो सकता कि जायोनीवादी के पास कुछ भी बचेगा या नहीं। रायसी ने दो टूक कहा कि यदि ईरान पर हमला होता है तो इजराइल का नामो निशान मिट जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक ने बुधवार को कोटक महिंद्रा बैंक लिमिटेड के अपनी ऑनलाइन और मोबाइल बैंकिंग प्रणाली में नए ग्राहकों को जोड़ने पर तत्काल प्रभाव से प्रतिबंध लगा दिया है। साथ ही उसने बैंक के नए क्रेडिट कार्ड जारी करने भी रोक लगा दी है। आरबीआई के आदेश में कहा गया, एक मज़बूत आईटी बुनियादी ढांचे और आईटी जोखिम प्रबंधन ढांचे के अभाव में बैंक के कोर बैंकिंग सिस्टम और इसके ऑनलाइन तथा डिजिटल बैंकिंग चैनलों को पिछले दो साल में लगातार और महत्वपूर्ण रुकावटों का सामना करना पड़ रहा है। हाल ही में 15 अप्रैल 2024 को सेवा में व्यवधान हुआ, जिसके परिणामस्वरूप ग्राहकों को गंभीर असुविधाएँ हुई हैं।
माधवी लता ने असदुद्दीन ओवैसी और उनकी पार्टी एआईएमआईएम पर झूठे आरोप लगाने की बात कही है। एक मीडिया संस्थान को दिए इंटरव्यू में माधवी लता ने असदुद्दीन ओवैसी को करारा जवाब दिया और कहा कि उनके पास इस लोकसभा चुनाव 2024 में कोई और मुद्दा नहीं है। असल में रामनवमी के मौके पर निकली शोभा यात्रा में माधवी लता ने आसमान की तरफ़ काल्पनिक रामबाण चलाया था, जिसके वीडियो को लेकर एआईएमआईएम ने आरोप लगाया था कि माधवी लता ने मस्जिद की तरफ़ तीर छोड़ा था। हालाँकि माधवी लता का कहना है कि जहाँ की ये बात है, वहाँ कोई मस्जिद मौजूद नहीं है। अमेरिकी प्रतिनिधि सभा ने संयुक्त अमेरिका में चीनी वीडियो शेयरिंग ऐप टिकटॉक पर प्रतिबंध लगाने वाले नए कानून को मंजूरी दे दी है। इससे पहले मार्च में सदन ने टिकटॉक को गैर कानूनी घोषित करने के प्रस्ताव का समर्थन करते हुए वोट दिया था। बता दें कि टिकटॉक का इस्तेमाल 170 मिलियन से ज़्यादा अमेरिकी कर रहे हैं। पहले बिल में कहा गया कि टिकटॉक की पेरेंट कंपनी बाइट डांस कानून के लागू होने के 180 दिनों या आधे साल के भीतर कंपनी अपना स्वामित्व छोड़ देगी। सपा प्रमुख अखिलेश यादव के कन्नौज से लोकसभा चुनाव लड़ने को लग रहा कयास अब पूरी तरह से खत्म हो चुका है। समाजवादी पार्टी ने सोमवार को कन्नौज में अपना उम्मीदवार उतार दिया है। सपा प्रमुख ने कन्नौज में लालू यादव के दामाद और अपने भतीजे तेज प्रताप यादव को सपा का उम्मीदवार बनाया है। इसके अलावा बलिया से सनातन पांडे को टिकट दिया है। दरअसल पिछले कई दिनों से कन्नौज में अखिलेश यादव के लोकसभा चुनाव लड़ने की चर्चा चल रही थी। हालाँकि इसको लेकर कभी खुद सपा प्रमुख ने कुछ नहीं कहा, लेकिन उनका यह चुनाव लड़ने का इशारा ज़रूर हो रहा था। लोकसभा चुनाव 2024 के बीच समाजवादी पार्टी के गोसाईगंज से विधायक अभय सिंह की पत्नी सरिता सिंह और पिता भगवान बख्श सिंह सोमवार को भाजपा में शामिल हो गए। उन्होंने उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक की मौजूदगी में भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण की है। बता दें कि हाल ही में अभय सिंह ने समाजवादी पार्टी के खिलाफ राज्यसभा में मतदान किया था। इसके साथ ही दूसरी पार्टी के कई नेता भी भाजपा में शामिल हुए। भारत में मरने के बाद जब्त हो आधी संपत्ति, कांग्रेस नेता सैम पित्रोदा के बयान पर मचा बवाल। बता दें कि कांग्रेस नेता सैम पित्रोदा ने मृत्यु के पश्चात लोगों की आधी संपत्ति जब्त करने के कानून की वकालत की है। उन्होंने इसके लिए अमेरिकी कानून का हवाला दिया है। पित्रोदा का बयान राहुल गांधी के संपत्ति के सर्वे और उसे दोबारा बांटने के वादों के बीच आया है। ओवरसीज कांग्रेस के मुखिया सैम पित्रोदा ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा, अमेरिका में एक विरासत कर है। यदि किसी मनुष्य के पास सौ मिलियन डॉलर हैं तथा वह मरता है तो वह सिर्फ़ इसका पैंतालीस प्रतिशत ही अपने बच्चों को दे सकता है। पचपन प्रतिशत सरकार के खजाने में जाता है। इस कानून के मुताबिक आपने अपने वक्त में संपत्ति बनाई तथा इसे अब जनता के लिए छोड़ दीजिए। पतंजलि भ्रामक विज्ञापन मामले में सुप्रीम कोर्ट ने बाबा रामदेव को आड़े हाथों लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने बाबा रामदेव से पूछा कि उन्होंने जो माफीनामा छपवाया था वह कितना बड़ा था। कोर्ट ने सख्ती दिखाई और कहा कि ऐसा माफीनामा नहीं छपा कि किसी चश्मे से देखना पड़े। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के दौरान पतंजलि योगपीठ के सर्वे सर्वा योग गुरु बाबा रामदेव और उनके सहयोगी आचार्य बालकृष्ण को नियमों का सख्ती से पालन करने का निर्देश दिया है। कोर्ट में सुनवाई के दौरान पतंजलि के वकील ने पूछा कि जो माफीनामा छपा है वह भ्रामक विज्ञापनों जैसा ही है। माफीनामा उसी फॉन्ट और आकार में था। पतंजलि के वकील ने कहा कि उन्होंने माफीनामा के विज्ञापन पर 10 लाख रुपए खर्च किए हैं। इस पर जजों ने सख्ती दिखाई और साफ़ कहा कि आपने कितना पैसा खर्च किया, हमें इससे कोई लेना देना नहीं है।
इजरायली सेना ने रफा में की एयर स्ट्राइक, फिलिस्तीनी शरणार्थियों के कैंप किए तबाह। बता दें कि गाजा में हमास और इजराइल के बीच चल रही जंग खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। अब इजराइल ने गाजा के रफा में बड़ी सैन्य कार्रवाई की है। इस सैन्य कार्रवाई में किसी के घायल या मौत होने की सूचना नहीं है। हालाँकि वहाँ लगे शरणार्थियों के कैंप को काफ़ी नुकसान हुआ है, जिससे वहाँ रह रहे शरणार्थियों में अब दहशत का माहौल है। बता दें कि रफा में एक एक प्रत्यक्षदर्शी ने बताया कि इजरायली सेना ने यहाँ रहने वाले लोगों को चेतावनी भरा फोन किया और उनसे लोगों को क्षेत्र छोड़ने के लिए कहा, क्योंकि उनके फाइटर प्लेन हमले के लिए तैयार हैं। हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की कुल चार सीटें हैं। फ़िल्म एक्ट्रेस कंगना रनौत के चुनावी मैदान में उतरने से हिमाचल में भी लोकसभा चुनाव इंटरेस्टिंग हो गया है। राज्य में सातवें और अंतिम चरण में एक जून को मतदान होगा। बता दें कि हिमाचल की इन चार लोकसभा सीटों में से सबसे ज़्यादा चर्चा मंडी सीट को लेकर है। ऐसा इसलिए क्योंकि केंद्र में सत्तारूढ़ एनडीए गठबंधन की ओर से बीजेपी ने फ़िल्म एक्ट्रेस कंगना रनौत को यहाँ से अपना उम्मीदवार बनाया है। उधर विपक्षी गठबंधन इंडिया की तरफ़ से कांग्रेस ने पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह के बेटे विक्रमादित्य सिंह को अपना प्रत्याशी बनाया है। अब देखना यह है कि यहाँ से कंगना रनौत जीतती हैं या फिर विक्रमादित्य सिंह। खैर, आपकी इस बारे में क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। इस बार के चुनाव में बीजेपी ने अब की बार 400 पार का नारा दिया है। इस नारे के साथ भाजपा ने देश भर में अपनी ताकत झोंक दी है। इसमें मध्य प्रदेश में मिशन उनतीस पर बीजेपी लगातार काम कर रही है। बता दें, पीएम मोदी कल एक बार फिर मध्य प्रदेश के दौरे पर आ रहे हैं। पीएम कल राजधानी भोपाल के अलावा बैतूल और सागर में भी रहेंगे। बता दें कि पीएम भोपाल में बीजेपी प्रत्याशी आलोक शर्मा के समर्थन में हुजूर विधानसभा क्षेत्र में रोड शो करेंगे। इसके अलावा सागर ज़िले में प्रत्याशी भाजपा प्रत्याशी लता वानखेड़े के समर्थन में चुनावी जनसभा में हुंकार भरेंगे। साथ ही साथ पीएम बैतूल ज़िले में बीजेपी प्रत्याशी दुर्गादास उइके के समर्थन में जनसभा को संबोधित करेंगे। इन तीनों जगहों पर तीसरे चरण में मतदान होना है। इजरायली सेना ने रफा में की एयर स्ट्राइक, फिलिस्तीनी शरणार्थियों के कैंप किए तबाह। बता दें कि गाजा में हमास और इजराइल के बीच चल रही जंग खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। अब इजराइल ने गाजा के रफा में बड़ी सैन्य कार्रवाई की है। इस सैन्य कार्रवाई में किसी के घायल या मौत होने की सूचना नहीं है। हालाँकि वहाँ लगे शरणार्थियों के कैंप को काफ़ी नुकसान हुआ है, जिससे वहाँ रह रहे शरणार्थियों में अब दहशत का माहौल है। बता दें कि रफा में एक एक प्रत्यक्षदर्शी ने बताया कि इजरायली सेना ने यहाँ रहने वाले लोगों को चेतावनी भरा फोन किया और उनसे लोगों को क्षेत्र छोड़ने के लिए कहा, क्योंकि उनके फाइटर प्लेन हमले के लिए तैयार हैं। हिमाचल प्रदेश में लोकसभा की कुल चार सीटें हैं। फ़िल्म एक्ट्रेस कंगना रनौत के चुनावी मैदान में उतरने से हिमाचल में भी लोकसभा चुनाव इंटरेस्टिंग हो गया है। राज्य में सातवें और अंतिम चरण में एक जून को मतदान होगा। बता दें कि हिमाचल की इन चार लोकसभा सीटों में से सबसे ज़्यादा चर्चा मंडी सीट को लेकर है। ऐसा इसलिए क्योंकि केंद्र में सत्तारूढ़ एनडीए गठबंधन की ओर से बीजेपी ने फ़िल्म एक्ट्रेस कंगना रनौत को यहाँ से अपना उम्मीदवार बनाया है। उधर विपक्षी गठबंधन इंडिया की तरफ़ से कांग्रेस ने पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह के बेटे विक्रमादित्य सिंह को अपना प्रत्याशी बनाया है। अब देखना यह है कि यहाँ से कंगना रनौत जीतती हैं या फिर विक्रमादित्य सिंह। खैर, आपकी इस बारे में क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ।
इस बार के चुनाव में बीजेपी ने अब की बार 400 पार का नारा दिया है। इस नारे के साथ भाजपा ने देश भर में अपनी ताकत झोंक दी है। इसमें मध्य प्रदेश में मिशन उनतीस पर बीजेपी लगातार काम कर रही है। बता दें, पीएम मोदी कल एक बार फिर मध्य प्रदेश के दौरे पर आ रहे हैं। पीएम कल राजधानी भोपाल के अलावा बैतूल और सागर में भी रहेंगे। बता दें कि पीएम भोपाल में बीजेपी प्रत्याशी आलोक शर्मा के समर्थन में हुजूर विधानसभा क्षेत्र में रोड शो करेंगे। इसके अलावा सागर ज़िले में प्रत्याशी भाजपा प्रत्याशी लता वानखेड़े के समर्थन में चुनावी जनसभा में हुंकार भरेंगे। साथ ही साथ पीएम बैतूल ज़िले में बीजेपी प्रत्याशी दुर्गादास उइके के समर्थन में जनसभा को संबोधित करेंगे। इन तीनों जगहों पर तीसरे चरण में मतदान होना है।